कहानी शुरू होती है, दिखाया जाता है कि चारो तरफ जंग का महाउल है, युएस आर्मी के सोल्जर यहाँ दुश्मनों से लियर ने में नस्रूप हैं, और इसके वक्त दुश्मन उनके एक हेलिकॉप्टर को तबाह कर देते हैं, जिसकी वज़ा से महाँ भगदर मैच जा और ना ही उनकी बॉड़ी महा रही थी, इससे पहले कि ये सोल्जर कुछ समझ बाता, यहां एक और धपका होता है, जिसके चलते ये सोल्जर बेहोश हो जाता है, उसे होश आया, तो उसने अप्या को एक जिल में पाया, उसके साथ क्या हुआ था, वो कौन था, या केस से आ ना बन नहीं किया, तो हम दोनों मारे जाएंगे, ये सोल्जर जील की खिर्की उतार कर बाहर देखता है, वहां तबाही ही तबाही थी, साथ जेल में बैठी हुई लिर्की, इस आदमी सोल्जर को अपना नाम नादिया बताती है, और कहती है, कि ये तबाही हमारे दुन्या में हमला करने वाले रोबोर्टिक एलियन्स देखी है, और अगर तुमने शोर करना बद नहीं किया, तो वो हमें ढूट कर यहां आकर हमें मार देंगे, इस जिता हमें यहां के लोकल केंगे बंदी पेना कर रखा हुआ है, उनकी इदी बातों के दुना यहां पर गैंस्टर इस प्यास आते हैं, इरान बंतौर पर इस सोल्चर को गैंस्टर की लेंगे समझ आ रही थी, वो इनसे डील करने की कोशिश करता है, लेकिन यह गैंस्टर तो उन्हें बाहर में पीदू ले थे, ऐसे सोल्चर और इन गैंस्टर से लड़ते लड़ते यह सोल्चर वहां बनी एक खेड़ की से बाहर घिर जाता है, जबकि दूसरे गैंस्टर यहाँ पर नादिया की जेल में जाकर नादिया से बत्तमी सी करने की कोशिश करते हैं, लेकिन नादिया वक्त रहते ही इन गैंस्टर की गन शीन कर इन दोनों को ही चक्मा देते हुए जहां से मार देती है, यहाँ से आजात हो जाते हैं, पता चलता है कि वो एक आर्मी डॉक्टर है, इसलिए वो इस बुरी सिच्वेशन से निमेट पाई, यहाँ से बाहर सोल्जर जो अभी तक गैंस्टर से लड़ा था, वो अब उसी की गन लेकर उसी को मार देता है, यह गैंस्टर का लीडर था इस सोल्जर ने गैंस्टर के लीडर को मार दिया था, यह देखकर पीछे से दूसरा गैंस्टर जब अपनी एलेक्ट्रिक डिवाइस से सोल्जर पर हमला करने के कोशिश करता है, तो हिरान कुंतर पर सोल्जर को क्रेंट लगने के पचाए, जिस आत्मी के हाथ में वो डिव मोबी इस एलियन से बचकर एक कार के पीचे चुपचाता है, लेकिन हेरान कुंतर पर ये एलियन उसे स्कैन करके उसे बिना नुकसान पहुचाए, यहां से जा चुका है, खतर डलने के पाद फोरन सोल्जर नादे को बचाने करिए, इस पुलिस स्टेशन माली बिलिंग में जहां पर गैंक्स्टेश ने उन्हें बंदी बना करका था, तो देखता है कि नादिया ने अपने आपको आसाथ करपा ले आए, नादिया यहां उसे उसका नाम पुछती है, लेकिन सोल्जर को तो कुछ याद नहीं, नादिया उसके उनिफॉम भी उसका नाम दिखने की को लेकिन जब यह सोल्जर बाँ जाने के जद करता है, तो ना चाते हुए भी नादियक उसका साथे ना पढ़ता है, यह लोग पिहां करी एक कार का इस्तमाल करते हुए आगे पढ़ते हैं, लेकिन रास्ते में कोई उनके उपर हमला कर देता है, उनकी कार का एक्सिनेट होकर वो एक तरफ के जाती है, पता सलता है कि हमला करने वाले कीनिया की सोल्जर थी, जो बो को देखर उसे मारना शाहते थे, क्योंकि वो एक यूएस मिल्ट्री का सोल्जर था, और कीनिया को लगता था कि इस दुनिया में ड्रोन्स के आने की बचा सिर्फ यूएस मिल्ट्री ही वो उसे अपने काबू में कहड़ेता है, वो उसे की हाथ में पकड़ी हुई गंगा कंट्रोल, अपने बास लिपे हुए, उसके दो साथियों को मार कर उसको बंदी बना लेता है अब वो इनी सोजेस की काड़ी लेते हुए आगे पढ़ते हैं, काफ़ी दूराने पे ये लोग देखते हैं कि रास्ते बेविजनी की तारे बचाए के थी, जो इन एलियन रूपोर्स के लिए पैंस का काम करी थी, आकि एलियन रूपोर्स आगे ना आपाएं, ये लोग य और उस रूपोर्स के सामने आजवाते हैं, एक आत्मी और उसकी बेटी, वो रूपोर्स भी देखते हैं, जो देखकर इन दोनों को दुखवा, इससे पहले के वो रूपोर्स बच्ची को भी मार देता, जादिये यहां पर गंचिला कर रूपोर्स का निहान अपनी दरफ क इन दोनों को स्कैन करता है, लेकिन हेरान कुंतों पर इन दोनों पर फिर भी हमला नहीं करता, और पीछे मुर कर वापिस उस बच्ची को मार देता है, यह दोनों समझ नहीं पा रहे थे, कि रोबोर्स ने इन दोनों को की छोड़ दिया, जैंगे लोग अब पैदल ही आगे इन दोनों को यहां किसी चीज के साथ बाहन पिया चाता है, और फिर अचानक की दो बाइकर्स इनके करीब से घुज़रते हैं, और बाइकर्स के पीछे पीछे यहां वो रोबोट प्याने लिता था, जो पहले से ही वो काप नीशा कर रहा था, वो समझ आता है, कि इन लोग उने एलियन को यहां तक बुलाने के यह उनका चारे के दोड़ पर इस्तमाल किया है, जैसे ही एलियन यहां आता है, यह लोग मिलकर उसके उपर हमला कर देते हैं, एक आत्मी उसके उपर जनशी पहता है, जबकि पीछे से दूसरा आत्मी उसको शूट करके मारने की करता है, यह रोबोट तो यहां गेश आता है, लेकिन इससे फाइदा नहीं हुआ, क्योंके दो रोबोट यहां और आ चुकी थी, और इनको डिस्ट्राइट करने की यह पाइकर जल्दे से निकलते हुए यहां से दूसरी दरफ पागते हैं, रोबोट भी पाइकर पीछा कर करते कहते हैं, यहां से दूसरी चलने साते हैं, और मोगे का फाइदा उठाते हुए, यहां बोग और ना दिया, दोनों अपने आपको छुड़वा कर भाग चुकी थी, वहां पैदली सफर कर रहे थी, आगे शलते-चलते इन्हें एक कार मिलती हैं, जिसमें बैठकर यह ल जिन से बशने के लिए, यह लोग करीबी एक घर को देखकर उसकी बेसमें में अपनी जान बशाने के लिए चुक जाते हैं, और इससे दोरा यहां पर एक बहुत बुरा तोफान आजाता है, इस तोफान ने उनके उपर से पूरा घर तोड़ दिया था, पतास होता है कि यह कोई तोफान नहीं, बहलती एलियन शिप थी, जो इस घर को तोड़ कर इन्हें अपनी तरफ खेंच रही थी, नादिया और बोथ दोना ने एक दुसरे को अच्छी तरीके से पकड़ लिया था, लेकिन फिर भी यह एलियन शिप से बशती ही पाते हैं, और नादिया बो से छूटकर एलियन शिप के तरफ देजी से बर्णने लगती हैं, वो अब यहां से नीचे गिर चुका था, जबके एलियन शिप नादिया को नेकर यहां से जा चुकी थी, कुछी तेर पाज जब वो को होश आया, तो उसने देखा कि उसका पाउप बहुत ही बुरी तरह जख वो इन रूपोर्ट से लेड़ रहे थे, रूपोर्ट से इतने दाकतवर थे कि उनको इनसानों का सामार कर नेकर यह किसी हतियार की सिरुवत नहीं थी, इसी जब को दुरान एक रूपोर्ट की नसर परश आती है, बो के उपर, वो इसने ड़र कर एक जिपा पर चुप चु जादर सूचने की वज़ा से उसका दिमाँ ठक कर फूप बेहोश हो जाता है, उसे होश आया तो वो एक आर्मी कैम्प में था, जहां उसके टांक के सखम का भी इलाज कर दिया गया था, इस कैम्प में कुछ आर्मी के लोग थे, कुछ शहर के लोग तो कुछ साइंटिस्ट जिन्होंने मिलकर इन एलियन्स से लाइने के लिए बहुत से हथ्यार और एक बखुट बड़ी मशीन बनाए थी, यह बड़ी से मशीन या कहलेंगे बड़ा सा वैपन उन एलियन्स की एलियन्चिप को तबाह करने के लिए था, अकर उनकी एलियन्चिप तबाह हो जाती तो तो उसके साथ साथ सभी एलियन्स भी मारे चाते, अब ये लोग की ही बाते करे रहे थे, कि नहें पता चलता है, कि बहुत से एलियन्स रूबोर्ट्स उन्ही के कैम्प की तरफ आ रही हैं, ये बात जानकर बोर्ट डर जाता है, उसे समझ सही आती, कि जहाँ जहाँ वो जाता की बाता है, इलियन्स को उसे लोकेशन के बारे में कैसे पता चल चाता है, और इलियन्स सिर्फ उसे का भीछ लूग गयती है, दूसरी तरफ, जिस सब लोग की इससे कुफिया कैमक के बारे में अखिर पता कैसा चला, जहां वो इन लोगों के以上 को हूसरे दिखने न mechanic जिस अंजीरियन ने एलियन्स को मानने के लिए डिवाइसेज मिनाई थी, उसने यहां पे रूबोर्ट्स के बहुत से स्केचेश भी मिनाई थे, इनी में से एक स्केच में वो देखता है कि एलियन्स ने किसी इंसान को पकड़ रहे और यह देखते ही उसी साब आच रहता है, तो उनमें से एक एलियन्स ने उसे पकड़ लिया था, और उसने वो की बोड़ी के अंदर कोई डिवाइस इंचेक कर दी थी, और इसी डिवाइस की वज़ा से यह एलियन्स उसे ट्रैक कर पा रहे थे, और इसलिए प्रोबोर्ट्स उस पर हमला भी नहीं कर रहे, और इस व पाद इस कैंप के लोग बोग कोई मारना चाहते थे, इसे मैंने के वोग को मारने थे, वो कहता है, रुको मुझे नहीं मारो, मैं तुम्हारे बहुत कामा सता हूँ, देखो, मैं जाह जाहूँगा एलियन मेरे बीच राएंगे, वो भी अपनी एलियन शिप लेकर, अब इस यह मशीन लेकर एक टैनल के बाहर निकलते हैं, बाहर निकलते हुए यह देखते हैं, कि अलियन शिप अब एक ऐसे जोगा पे जा रहा था, जहां बहुत से लोग थे, जल से जल अलियन शिप के पास पहुचना चाहते थे, और शॉटकोट लेने के लिए एक और पतली सी टै इनकी वो साथी जो सक्मी थी, वो इनसे गहती है, कि तुम सब वक्त रहते ही, यहां से चले जाओ, मैं इनका सामना कर डूंगी, यह लोग भो के साथ, उस बड़ी से मिशीन को लेकर इस टैनल से बाहर निकल जाते हैं, और उस तरफ पढ़ने लगते हैं, जहां एलियन इनकी देखते हैं, कि एलियन से सबी लोगों को बंदी बनाया हुआ था, अब यह लोग इन इनसानों के हाँ होते हुए तो एलियन से पर हमला नहीं कर सकते थे, इसलिए वो जो एक सोलजर है, वो जहन लडाता है, और यहां एक एलियन पर बाम से हमला करता है, जिसकी एलियन शिप को खतम कर सकते थे, वो भी खराब हो जाती है, अंजीनियर दिखता है, कि उस मशीन की बेटरी खराब हो गई है, और सब्सक्राइब उसे वग रहा था, कि उसका मिशन बिल्कुल फेल हो जाएगा, क्योंकि हम बिज़नी का कोई सौर्स पी नहीं था, इसी वक बो को याद आता है, कि कैसे, जब एक आदमी ने उसे इलेक्ट्रिक छॉक से मारने की कोशिश की थी, तो वो आदमी खुदी मर किया था, उसे अब रहनाइस होता है, कि जो एलियन दे उसके अंदर डिवाइस कृट की थी, उसकी वज़ा से उसके अंदर एलेक्रिसिटी को करने की पौबरा दे है, यही सोचते हुए उचलती से इंसानों की बिनाई मशीन के पास आता है, इसी मशीन के पास एक रोबोर्ट बिठा, वो रोबोर्ट के उपर हाथ रख देता है, लेकिन बो इस सारे दर्थ को परिदाश करते हुए, अपने दुस्रे हाथ से उस मशीन को अनर्जी देता है, अनर्जी की मिलते ही, यह मशीन एक्टिवेट हो जाती है, इसके अंदर से बहुत सी इनर्जी बाह निकलती है, जो उपर जाकर एलियन शिप को तबाह करतीती है, बो ने सारा दर्थ सेहते हुए, अलियन की इनर्जी को इस्तमाल करते हुए, इस शिप के तबाह होते ही यहां सभी रूपोर्ट्स का भी खात्मा हो गया था वो की वज़ा से ही यह लोग इलियंट्स को हराने में काम्याब हो पाई थे तभी मिलकर अपनी चीत का जिशन मनाते हैं जिसके साथ यह कहाई यही खत्म हो जाती है